एक ऐसा फल और सब्जी का उत्पादन देने वाला पेड जिसकी खेती कर किसान माला माल बन सकते हैं, बिल्कुल सही सुना आपने, कटहल जिसकी सब्जी के स्वाद का आनंद तो आपने बेहद लिया होगा, यह एक ऐसी खेती है जिसमें एक बार लगाईए और बार बार कच्चे फल की सब्जी और पकने के बाद उसके फल को खाने के उपरान्त बीज को भी फेकने के बजाए सांदार सब्जी बनाई जाती है।। इसका बजार में अच्छा खासा हर समय कीमत मिल जाता है। यह एक महत तुप्रून खेती है जो खोब मुनाफ़ा देती है। सायन विभाग के होडी प्रोफेसर असोक कुमार सिंग इसकी खेती को लेकर जानकारी दे रहे हैं। में कठल या बिहार की दरब बढ़ते जाएं तो कठल अच्छा होता है। जो भी प्रजाती का पौधा उपलब्द हो नरसरी पर या आजकल तो ज्याद तर हाइब्र प्रजाती के भी पौधे मिल जा रहे हैं कठल में। तो जिसी प्रजाती का पौधा उपलब्द होता है ले आएं उसको और लगाते समय 50 ग्राम डीएपी, 50 ग्राम यूरिया, 100 ग्राम पोटैसियम सलफेट या मियूरिटा पोटास और कोशिश करें तो उसमें 100 ग्राम सिंगल सुपर फासफेट और बाजार में अपने आप जो जिंग सलफेट इनके मिक्षर होता है और फिर उसको पौधे के लगाते समय उसमें भुरगुरा दें, भुरगुरा के मिट्टी में मिला दें, पौधे को लगा दें, लगाने के बाद बरसात का समय है तो थोड़ा इस बात का ध्यान रखें कि पौधे के आजपास बहुत पानी नई कठा हो, तो उसको ऐसा थाला बनाए कि थोड़ी सी उचाई वाला रहे, और फिर जैसे बरसात बिद जाती है, फिर उसको बढ़ियां से गुड़ाई कर दें, साल, देड़ साल या दो साल होते होते पौधा एकदम बढ़ियां उचाई ले लेता है, और तीसरे सा या पाउधे में मोटाई है, तो फूल आने की संभावणा बन जाती है, लेकिन प्रियास करें कि अगर पौधे का आकार और उसका साईज और उसकी मोटाई तने की जादा नहीं है, तो एक साल बचा देना चाहिए, चोट् לה देना चाहिए, चोथे साल में उसके लिए प्रि हो जाएगी बीच बीच में अगर पौधे में कोई समस्या दिख रही पत्तियों पे समस्या दिख रही है तो विश्य सग्वियों से सलाह ले करके उसमें जो घोल के रूप में छिड़काव है पोसक तत्यों का वो करें तो पौधा अच्छा और सक्सेस्कूल प्रगाम दे सकत है लोकाल लेटिन के लिए बलियां से सनंदर उपाध्याई की रिपोर्ट